Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मार्केट एंड इक्वालिटी। मार्केट के बारे में और इक्वालिटी के बारे में पढ़ेंगे। क्यों पढ़ना जरूरी है? देखिए, अभी तक हमने क्या पढ़ा, तो चैप्टर के जितने भी टॉपिक्स थे सारे टॉपिक्स को हमने देखा। What are the different types of market, ठीक है, तो उसमें हमने तीनों मार्केट देख लिए। फिर हमने क्या देखा कि मार्केट किस तरह से काम करता है, तो एक चेन में काम करता है, वो सारा सब कुछ समझाया। वो सारी चीजें पढ़ने के बाद में, समझने के बाद में, अब जो लास्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, हमारे ऊपर जो एक लास्ट क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि क्या मार्केट में इक्वालिटी है? इक्वालिटी किस सेंस में? जैसे हमने देखा मार्केट में अलग-अलग तरह के क्या होते हैं, शॉप्स होते हैं, कहीं मॉल्स में, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में, तो कहीं वीकली मार्केट है, कहीं आपके पड़ोस में एक दुकान है, तो कहीं क्या देखेंगे एक दुकान बड़े से मॉल के अंदर बहुत चमचमाती हुई सी है। तो अब क्या है कि जो वहां पे प्रोडक्ट बेच रहा है और जो वीकली मार्केट में सब्जियां बेच रहा है, क्या दोनों के बीच में मार्केट इक्वली, अ, प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करता है? क्या दोनों इक्वली ग्रो करते हैं? तो बहुत सारे सवाल है इस चीज पे, ठीक है। अब हम वही सारी चीजें पढ़ने वाले हैं कि मार्केट में सारी चीजें क्या इक्वल बेसिस पे चलती है, क्या वहां पे इनइक्वालिटी एग्जिस्ट करती है, आखिर सिचुएशन है क्या, ठीक है। अब देखो क्या है, तो small shop of vendor selling clothes. तो जैसे आप यहां देखेंगे आप, तो यहां मार्केट कैसा है, छोटी सी दुकान है, ठीक है, सौ रुपए में टी शर्ट ले लो, दो सौ रुपए में लोअर ले लो, उस तरह का सामान बिक रहा है यहाँ पे, क्लियर। अब इधर क्या है, इधर आप जैसे एक बड़ा शोरूम देखेंगे तो यहाँ पे हजार रुपए से नीचे हाथ मत लगा देना कपड़ों को, उस तरह की सिचुएशन बनी हुई है। अब देखो क्या है, अब आप देखेंगे कि यहां पे जो आदमी दिन भर में मान लो दस, दस प्रोडक्ट बेच रहा है और इस शोरूम से अगर एक प्रोडक्ट बिक जा रहा है तो चीजें बराबर हो गई, मतलब इसे दस प्रोडक्ट बेचने पड़ेंगे और इसे एक प्रोडक्ट बेचना पड़ेगा, अपना काम बन जाएगा, क्लियर है। तो उस तरह से अब ये टॉपिक पे वापस आते हैं, मार्केट एंड इक्वालिटी। आपको क्या लगता है मार्केट में इक्वालिटी है? तो आप ना ही बोलोगे, क्योंकि दिख रहा है ना कि मार्केट में इक्वालिटी नहीं है। चलो और आगे बढ़ो, जरा देखो समझो चीजों को। तो पॉइंट आउट दी इनइक्वालिटीज, किन किन टर्म्स में इनइक्वालिटीज होती है। सबसे पहले देखें कैपिटल इन्वेस्टेड। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो वीकली मार्केट होते हैं, छोटी छोटी शॉप्स होती हैं, उन लोगों का जो उन, उन लोगों के द्वारा जो कैपिटल इन्वेस्टेड रहता है, जो पैसा वो लगाते हैं, बहुत कम पैसा लगाते हैं, ऐसा नहीं कि करोड़ों रुपए लगा के फिर शोरूम बना रहे हैं वो बढ़िया, ठीक है। छोटे से शोरूम में पचास हजार रुपए, एक लाख रुपए में वो अपनी दुकान तैयार कर लेते हैं और वहां पे सामान बेचना चालू कर देते हैं, ठीक है। वही चीज आप देखोगे कहां पे, बड़े-बड़े शोरूम्स में अगर देखोगे तो करोड़ों रुपए भी लग जाते हैं बड़े-बड़े शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बनाने में, क्लियर है। तो कैपिटल इन्वेस्टेड, जो कैपिटल इन्वेस्ट किया जा रहा है, जो पैसा लगाया जा रहा है, उसमें इनइक्वालिटीज होती है, पहली चीज आ गया समझ में। अब अर्निंग्स, अर्निंग्स को समझो। अर्निंग्स क्या है, तो अब मैंने आपको बताया ये एक प्रोडक्ट बेचेगा उसमें उसका काम बन जाएगा, यहां पे इन्हें दस प्रोडक्ट बेचने पड़ेंगे तब जाके कहीं थोड़ा बहुत पैसा कुछ कमा पाएंगे। तो इस तरह से क्या है, अर्निंग्स में भी डिफरेंस आता है। फिर अगली चीज बायर्स, तो दिखती बात है यहां पे जो बायर आने वाले हैं उनकी कैटेगरी, उनकी क्लास अलग होगी, और यहां पे जो बायर आने वाले, जो प्रोडक्ट खरीदने वाले उनकी कैटेगरी, उनकी क्लास अलग होगी। तो दोनों की क्या है, अगर हम देखें किस पर्सपेक्टिव से कि यहाँ पे सेलर्स भी अलग होंगे, पैसे वाला इंसान होगा जिसने शोरूम डाला है, यहाँ पे कम पैसे में एक इंसान अपना काम चला रहा है, रोजी रोटी कमा रहा है, दाल रोटी खा के मस्त है, ठीक है। तो उस तरह से सेलर्स भी अलग होंगे, बायर्स भी अलग होंगे, दोनों के बीच में इनइक्वालिटी है। क्लियर है। फिर अगर प्रॉफिट्स की बात की जाए तो वही चीज है कि यहां पे इनका प्रॉफिट मार्जिन शायद ज्यादा हो सकता है, यहां पे इनका प्रॉफिट मार्जिन कम हो सकता है, ये क्वांटिटी में काम करते हो, ये क्वालिटी में काम करते हो, तो अलग अलग तरह से क्या है, इनइक्वालिटीज हैं। ऐसा नहीं है कि मार्केट है तो कहीं भी चले जाओ, कैसा भी मार्केट में चले जाओ, सारी जगह आपको सारी चीजें इक्वली मिलने वाली है, नहीं। ये अगर आप सोच रहे हो तो ये एक भ्रम है आपका, ठीक है, एक इल्यूजन है ये। मार्केट क्या होते हैं, अनइक्वल होते हैं बहुत ज्यादा। एरिया टू एरिया आपने देखा होगा कहीं पे किसी मार्केट में प्रॉपर्टी की कीमत बहुत ज्यादा होती है, कहीं किसी मार्केट में कोई जाना ही नहीं चाहता है, कहीं किसी मार्केट में बहुत भीड़ है, कहीं किसी मार्केट में भीड़ है ही नहीं। तो सारी चीजें क्या करती है, सारी चीजें डिपेंड करती है बहुत सारे फैक्टर्स पे, और यही सारे फैक्टर्स एक मार्केट को दूसरे मार्केट से अलग बनाते हैं। मार्केट्स में इनइक्वालिटीज होती है। ये सारी चीजें मैंने आपको बताई, समझाई। क्लियर है यहां तक? फाइन। देखो अब क्या है, उधर से गर्दन हिला देते हो, मुझे पता है ऐसे ऐसे, ठीक। अब देखो क्या है, तो जैसे हमने आप इस साल Civics में पढ़ा, आपने देखा होगा कि अलग अलग हमने यूनाइटेड नेशंस के गोल देखे हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। तो एक गोल क्या है पता है यूनाइटेड नेशंस का? गोल नंबर 12 क्या है कि रिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन एंड प्रोडक्शन, की मार्केट में रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में प्रोड्यूसर्स प्रोड्यूस करें प्रोडक्ट्स को और कंज्यूमर्स कंज्यूम करें। ऐसा नहीं कि प्रॉफिट कमाने के चक्कर में अमीर इंसान गरीब को लूट रहा है या फिर गरीब जो है अमीरों के ऊपर हमला कर दे रहे हैं। एक रिस्पॉन्सिबल वे में क्या होना चाहिए, कंजम्पशन भी होना चाहिए और प्रोडक्शन भी होना चाहिए, एनवायरमेंट को कंसिडरेशन दिया जाना चाहिए, ये सारी चीजें क्लियर है। तो आपकी बुक में जैसे जो बॉक्सेस है ना, आपने देखा Civics में हमने डिस्कस भी किया आगे, तो चार पांच बॉक्सेस हैं, विमेन इक्वालिटी पे भी करा है, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या, गर्ल एजुकेशन पे भी पढ़ा है हमने। तो अब यहाँ पे जैसे जो Chapter है आपका markets around us, तो उस बारे में भी हमने पढ़ लिया। क्लियर। अब देखो क्या है, तो प्रोड्यूसर्स होते हैं, होलसेलर्स होते हैं, रिटेलर्स होते हैं और कंज्यूमर्स होते हैं। बोलो हाँ, ठीक है, हमने पढ़ा ये सारा सब Chapter में। तो अब देखो क्या है कि जो प्रोड्यूसर, होलसेलर, रिटेलर, कंज्यूमर, ये सारे लोग क्या करते हैं, एक प्रोडक्ट। अब मान लो मैंने आपको केचप बताया, केचप फेवरेट एग्जांपल हो गया अपना। तो केचप प्रोड्यूस हुआ अगर कहीं पे, तो वो केचप तो जहां प्रोड्यूस हुआ वही है ना, लेकिन वो केचप आपको भी खाना है, मुझे भी खाना है, सभी को खाना है। तो उस सेंस में हम सब तक पहुंचेगा कैसे केचप? तो वहां पे कहीं ना कहीं ये जो चेन बनी है, ये चेन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। प्रोड्यूसर से होलसेलर के पास में, होलसेलर रिटेलर्स के पास में पहुंचाएगा और वो रिटेलर्स के थ्रू हम जाके खरीदेंगे दुकान पे से, पैसे देना पड़ेंगे, फ्री में नहीं देंगे अंकल आपको, ठीक है। और फिर हम क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं प्रोडक्ट को। तो चेन का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये जो चेन होती है मार्केट में, चेन कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटी क्रिएट करती है, ठीक है। अपॉर्चुनिटी कैसे क्रिएट करती है कि प्रोड्यूसर ने प्रोड्यूस कर दिया, होलसेलर ने क्या जब खरीदा तो होलसेलर ने चार लोगों को अपने यहां काम पे रखा, उसने जॉब प्रोवाइड करी।
कैपिटल क्या किया उसने, मतलब अपॉर्चुनिटी ऐसे है कि उसने भी चार पैसे कमाए, चार पैसे कमाए तो चार पैसे से क्या करेगा, कुछ ना कुछ और कुछ अलग करेगा, घर बनाएगा, देश में कहीं ना कहीं तो खर्च करेगा, तो फिर वो पैसे से क्या क्या एक साइकिल बन जाएगा कि हाँ पैसे से पैसा बनता है ना, वो चीज चल रही है। तो उस सेंस में क्या है कि जो चेन है, चेन का होना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि डिस्ट्रीब्यूशन हो सके प्रॉपर वे में, डिस्ट्रीब्यूशन हो सके, लोगों के लिए अपॉर्चुनिटीज क्रिएट होती है। ठीक है, बोलोगे वाह भाई वाह, मजा आ गया यहां तक तो, लेकिन अब आगे देखो क्या है, आर दे इक्वल? तो ये जो अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो रही है ना, अपॉर्चुनिटी जो क्रिएट होती है, तो are these opportunities equal? Opportunities कर लेना इसे, तो क्या ये अपॉर्चुनिटीज इक्वल होती है? नहीं होती इक्वल। कैसे नहीं होती है, क्यों नहीं होती है? अब भैया चैप्टर तो खत्म हो गया, अब यहीं पे खत्म करना है चैप्टर। तो जी हाँ, नेक्स्ट चैप्टर जो है आपका वो इसी बारे में डील करता है कि मार्केट में हम देख रहे हैं अपॉर्चुनिटीज तो क्रिएट हो रही है, लेकिन क्या मार्केट सभी के लिए, जैसे मार्केट में इनइक्वालिटी है ये तो मान गए ना आप, अब वो इनइक्वालिटी कैसे काम करती है, तो आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है शर्ट इन अ मार्केट, तो एक शर्ट के एग्जांपल से हम समझेंगे, ठीक है, तो वो पूरा आपको समझाएगा कि मार्केट कैसे इनइक्वली, अ, काम करता है, ठीक है, मार्केट में कितनी सारी, अ, इनइक्वालिटीज हैं, वो सारी चीजें आपको नेक्स्ट चैप्टर में बहुत अच्छी तरह से पढ़ने को मिलेगी। इसी के साथ हमारा चैप्टर होता है यहाँ पे पूरा कंप्लीट। क्लियर? यहां तक किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. एक और इंपॉर्टेंट चीज, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में देखो थ्योरी पार्ट पे कंप्लीट हुआ है, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी डिस्कस करने वाले हैं। Thank you, thank you very much.